सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को, जिससे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो आपको आपके मोबाइल स्क्रीन पे मिल जाएगी। हेलो दोस्तों, फिर से आपका स्वागत करता हूं Tech Guruji के इस नए एपिसोड में। जी हां दोस्तों, 2025 तक स्मार्टफोन खत्म हो जाएंगे। दोस्तों ये कहना मेरा नहीं है, ये कहना है एप्पल के सीईओ टिम कुक का। उन्होंने हाल में ही बताया कि एंड्रॉयड स्मार्टफोन 2025 तक खत्म हो जाएंगे। मौजूदा समय में स्मार्टफोन इंसान की सबसे बड़ी जरूरत बन चुकी है, लेकिन अब वो दिन दूर नहीं है जब स्मार्टफोन की जगह स्मार्ट टेक्नोलॉजी ले लेगी। एप्पल के सीईओ ने यह बताया कि वो खुद घर से लेकर ऑफिस तक अपना काम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी टेक्नोलॉजी से लेस वॉइस असिस्ट से काम करते हैं। खाने की रेसिपी हो या फिर मौसम का हाल हो, ये सभी जानने के लिए गूगल होम स्पीकर का इस्तेमाल करते हैं। ऑफिस में म्यूजिक सिस्टम को कंट्रोल करने के लिए अमेजन इको का इस्तेमाल करते हैं। वही अपने ज़रूरत के काम करने के लिए सीरी और गूगल असिस्टेंट का इस्तेमाल करते हैं। उनकी कार और घर में भी वॉइस कमांड के लिए इको डॉट की सुविधा है। इन सभी तरह के स्मार्ट गैजेट ने इंसान का काम को इतना आसान कर दिया है कि बहुत ही जल्दी सभी ज़रूरत काम उनकी एक आवाज़ से हो जाता है। एप्पल के सीईओ ने बड़ी स्क्रीन वाले डिवाइस जैसे कि टैबलेट, लैपटॉप, कंप्यूटर का पक्ष में नजर आए। उनका कहना है कि वॉइस असिस्टेंट टेक्नोलॉजी के आने के बाद बड़ी स्क्रीन वाले डिवाइस पर किसी तरह का दुष्प्रभाव नहीं पड़ेगा। उनका कहना है कि बड़ी स्क्रीन पर यूजर्स देखने जैसे काम पहले की तरह कर सकते हैं। दूसरा, फोटो एडिटिंग ऐप, गेम के लिए बड़ी स्क्रीन वाले डिवाइस का ज़्यादा इस्तेमाल होगा। लेकिन उनका कहना है कि एंड्रॉयड डिवाइसेस ये 2025 तक ख़त्म हो जाएंगे। उनका कहना है कि इन सभी जगह पे वॉइस टेक्नोलॉजी काम ले लेगी। जहाँ पे हम अपने फिंगर्स का इस्तेमाल करते हैं वहाँ पे हम उसकी जगह वॉइस कमांड का इस्तेमाल करेंगे। अब तो ये आने वाला वक्त ही बताएगा कि एप्पल के सीईओ का ये कहना कितना सही है और कितना गलत है। तो दोस्तों, जैसे इन्फॉर्मेशन लाया था मैं आपके लिए, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो जरूर शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।